अस्सलाम दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं tawa Pizza. हमने ये हाफ़ cup पानी ले लिया है, जो गर्म पानी है। इसमें हम एक टीस्पून शक्कर डालेंगे, हाफ़ tea spoon नमक डालेंगे, वन टीस्पून yeast डालेंगे और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। Yeast खुल जाए हमारी। और इस cup से हमने दो cup maida लिया है और एक table spoon हम इसमें suji डालेंगे। इससे पिज़्ज़ा क्रिस्पी बनता है और हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये yeast डाल देंगे हम जो घोल के रखे थे इसमें। ड्राई yeast से जल्दी पिज़्ज़ा फर्मेट होता है। आप चाहें, अगर yeast ना डालना चाहें तो आप इसको दही, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर से भी डो तैयार कर सकते हैं। उससे भी बहुत अच्छा पिज़्ज़ा बनता है। हम वो भी डालेंगे रेसिपी। इसको ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी करके हम डो तैयार करेंगे जितनी हमें ज़रूरत होगी। नहीं तो ज़्यादा पानी डालेंगे तो डो ढीला हो जाएगा। और डो तैयार होने के बाद हम इसमें एक table spoon oil डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाएंगे इसमें। अब हम किलिंग फॉइल से इसको रैप करके एक घंटे के लिए रख देंगे। एक घंटे में रखने से ये बहुत अच्छा फर्मेट होता है। अब हम पैन में थोड़ा सा oil डालेंगे और ये जो सब्ज़ियाँ हमने डाइस में काट के रखी थी, इसको हम सौटे करेंगे। सब्जियों को ज़्यादा देर नहीं पकाना है, नहीं वो गल जाएंगी, बस दो तीन मिनट के लिए। और सब्जियों का क्रंच सही रहे। ये देखिए हमने इसमें हाफ़ tea spoon origano डाला है, हाफ़ tea spoon हम इसमें chilli flakes डालेंगे और हाफ़ tea spoon ही हम इसमें नमक डालेंगे। और हाफ़ tea spoon से थोड़ा सा कम हम इसमें ब्लैक पेपर डालेंगे और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सब्जियों को।
सब्ज़ियाँ हमारी लगभग हो गई हैं। अब हम डो चेक करेंगे। ये देखिए, सब्ज़ियाँ तैयार हैं। अब हम डो चेक कर लेते हैं। ये देखिए, अच्छे से फर्मेंट हो गया, डबल हो गया है ये। इसको हम उंगलियों से इस तरह से पंच कर लेंगे और हाथ से और ये पटे पे हम इसको रख के अच्छे से लचीला बना लेंगे डो को। इतने डो में हमारे दो पिज़्ज़ा तैयार होंगे। ये देखिए, अब हम इसको कट कर लेते हैं दो हिस्सों में। ये हमारी दो बॉल्स तैयार हो गई है डो की। हम इसमें थोड़ा सा मैदा डस्ट करके और इसको हाथ से बढ़ा लेंगे धीरे धीरे। ये जितना बढ़ेगी उतना हम इसको हाथ से बड़ा कर लेंगे और हम इसको बेलन से अब बेल लेंगे। हमारा पैन बड़ा है तो पिज़्ज़ा बड़ा बनेगा। चारों तरफ से हमको इसको एक सा रखना है, कहीं से मोटा पतला ना हो। ये पिज़्ज़ा बेस हमारा तैयार हो गया है। हम इसको हाथ से भी बराबर कर लेंगे और एक फोक की मदद से हम इसको सुराख कर लेंगे इसमें, जिसमें ये पिज़्ज़ा फूले ना। ये देखिए, अब हम पैन में भी oil लगाएंगे और डो इस पर भी, पिज़्ज़ा बेस पर भी oil लगाएंगे थोड़ा। ये देखिए, oil लगाने से भी क्रिस्पी बनता है, ये अच्छे से सिकता है। ये एक साइड हो गया है, अब हम दूसरी साइड भी इसको पलट कर सेक लेंगे। और तवे पैन को हमें घुमा घुमा कर सेकना है, जिसमें ये चारों तरफ से हो जाए। नहीं, फ्लेम एक ही साइड बीच में लगेगा और चारों साइड वो कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें इसे घुमा घुमा के ज़रूर सेकना है। इस बात का ख्याल रखना अगर आप पैन पे बना रहे हैं तो।
अब हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा देंगे। आप चाहें तो रेडीमेड पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं और चाहेंगे तो हम इसकी रेसिपी भी डालेंगे। ये देखिए, सॉस अच्छी तरह से हमने लगा दिया। अब हम इस पर सब्जियों की टॉपिंग कर देंगे अच्छी तरह से। कई लोग पहले चीज़ डालते हैं। अब इसमें हम चेडर चीज़ डालेंगे। आप मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं और 10 मिनट के लिए लिड लगाएंगे। हमने इस पर थोड़ा सा origano chilli flakes sprinkle किया था ऊपर से। ये देखिए नीचे से बहुत अच्छा क्रिस्पी सिका है पिज़्ज़ा। और अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये देखिए बाज़ार से बेहतर पिज़्ज़ा बनके हमारा तैयार हुआ है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। हम इस तरह से पिज़्ज़े को काट लेंगे पिज़्ज़ा कटर से। ये ये देखिए कितना शानदार पिज़्ज़ा बनकर तैयार हुआ है। आप इसे बनाइए, खाइए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ये आपको कैसा लगा।